हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक तो माई चैनल माई बेबी क्यार और मैं हूँ आपके साथ अर्शना फ्रेंड्स ब्रेस्ट सैगिंग यानि ब्रेस्ट का लटकना महिलाओं में होने वाली एक आम प्रॉब्लम है यह किसी भी एजड्स में और किसी भी रिजन के विज़ण से हो सकती है तो आज के इस वीडियो में हम यही बात करेंगे कि अगर आप ब्रेस्ट सैगिंग से जूज रही है तो आपको क्या करना चाही है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो सबसे पहले ये बात करते हैं कि breast sagging का मतलब क्या है देखे breast में एक तरह का ligament होता है जिसे हम कूपर ligament बोलते हैं जो कि breast को एक जिगा fix रखता है लेकिन जब ये ligament lose होने लगता है तो breast fix न रहकर लटक जाते हैं इसे ही breast sagging कहते हैं जादतर महिलाओं में ये problem देखने को मिलती है देखे महिलाओं में यानि कि ladies में breast sagging होने के बहुत से reasons हो सकते हैं तो आईए पहले जानते हैं कि वो reasons क्या है breast sagging का सबसे main reason होता है breast feeding कराना यानि कि बच्चे को दूद पिलाना breast feeding कराने से breast के fat cells सुकरने लगते हैं और जिस विजल से breast में डिला पना जाता है इसलिए जो महिलाओं breast feeding कराती हैं अपने बच्चे को दूद पिलाती हैं उन्हें exercise पर जरूर ध्यान देना चाहिए next आपका age factor भी breast sagging का कारण हो सकता है अगर आप 30 से जादा की उमर की हैं तो ये problem होने के chances हो जाते हैं इसके लावा मीनोपॉस यानि कि जब आपके periods आने बन आने का time होता है उस time पर भी hormones के कारण breast लटकने लगते हैं अगर आपके शरीर का विजन अचानक से ही जादा कम हो जाता है तो भी breast sagging के chances बहुत जादा बढ़ जाते हैं क्योंकि वजन जादा कम होने से breast की muscles lose हो जाती हैं और breast लटक जाते हैं आपके शरीर के structure के कारण भी आपके breast लटक जाते हैं अगर आपका weight बहुत जादा है और आपके breast भी जादा heavy है तो उनके ढीले पढ़ने के chances भी बहुत जादा हो जाते हैं फ्रेंट्स breast sagging कम age के लड़कियों में भी देखने को मिल सकती है अगर कोई लड़की बहुत जादा gym या exercise करती है और इस टाइम पर सही quality की sports प्रा नहीं पेहनती है तो भी उसके breast sagging के problem उसको हो सकती है फ्रेंट्स pregnancy या एक age के बाद breast का lose होना एक आम बात है लेकिन इससे आपको कहीं नगहीं आपका confidence lose होता है और आप इस चीज़ को लेकर बहुत परिशान रहती है कि problem क्यों हो रही है तो अब बात करते हैं कि अगर किसी reason से आपके breast में ढिलापन आ गया है या breast sagging के problem आपको हो रही है तो आप इसको किस तरीके से सही कर सकते हैं या कम कर सकते हैं पहले चीज़ कि आप ऐसी बाद पहनें जो आपके breast को सही support दे सकें अपने breast के size और shape के according की किसी अच्छी brand के supportive bra आपको पहनने चाहिए breast sagging को रोकने के लिए कुछ exercise या yoga भी होते हैं जिने आप कर सकते हैं जैसे कि धनुरासन, cobra pose, chair dip, superman pose इनको करके आप breast sagging के problem को कम कर सकते हैं breast sagging को lift करने के लिए यानि की जो लटके हुए breast हैं उनको ठीक करने के लिए push up करना भी एक अच्छा उपाय है daily कुछ देर तक आपको push up करने चाहिए और आपको कुछ दिन में फर्क खुद ही दिखाए दे जाएगा breast sagging से बचने के लिए अपने बैटने और खड़े होने के posture को भी ठीक रखिए हमेशा backbone सीधी रखकर बैठे या फिर खड़े हो breast feeding के time पर यानि कि जब आपने बच्चे को दूद पिला रहे हैं और आपको फील हो रहा है कि आपके breast lose हो रहे हैं तो ये ध्यान रखें कि आपका baby जब भी दूद पिये तो आपके breast को वो side से पकड़े ना कि नीचे से friends कुछ ladies जो है breast feeding के time पर bra पहनना छोड़ देती हैं इससे भी breast lose हो जाते हैं इसलिए delivery हो जाने के बाद bra पहनना आपको नहीं छोड़ना चाहिए बेबी को feed कराने के according जो है market में जो nursing bra आते हैं वो आप पहन सकते हैं तो इनको आप असानी से खोल और बंद भी कर सकती है जब आपके breast धीले हो रहे हो या breast sagging के problem आपको हो रहे हैं तो उस time पर आपको अपनी diet पर भी ध्यान रखना चाहिए सादा oily और spicy food नहीं खाना चाहिए healthy और balanced diet आपको लेनी है और इस time पर आपको alcohol और smoking भी नहीं करने चाहिए फ्रेट्स breast sagging होना कोई बहुत बड़ी परिशानी नहीं है लेकिन एक तरह का confidence आपका lose हो जाता है तो अब बात करते हैं कुछ ऐसे tips की जिनसे आप breast sagging की problem को दूर कर सकती है first की breast को dry नहीं रहने देना है उस पर किसी न किसी तरक आप moisturizer ज़रूर यूज करें इससे आपको breast sagging की problem नहीं होगी next हमेशा सही size की और अच्छी brand की ही bra पहनी है जादा tight bra नहीं पहनी है इस किरावा बहुत लंबे समय तक एक bra नहीं पहनी है 6-9 मिने के बाद आपको वो bra change कर देनी चाहिए 24 घंटे bra पहन कर ना रहें सोते समय या आराम करते समय आप bra निकाल कर सो सकती है अपने शरीर को हमेशा hydrated रखें जितना हो सके उतना पानी पी कम से कम 2-3 लीटर पानी आपको daily पीना ही चाहिए अगर आप बेबी को breastfeed करा रहे हैं तो बच्चे को लेट कर दूद ना पिलाए फ्रेंट्स एज जादा होने पर breast थोड़े बहुत loose हो ही जाते हैं लेकिन ये अगर कम age में ही आपको हो रहे हैं तो आप इन्हें काफी हद तक रोख सकते हैं अगर आपको फिर भी कुछ फायदा नहीं हो रहा है तो आपको अपने डॉक्टर से जरूर बात करनी चाहिए तो फ्रेंट्स यही था हमारा अज का वीडियो आपको आप समझ पाएं होंगे कि ब्रेस से क्या है ये क्यूं होती है और आप किस तरीके से इसको कम कर सकते हैं तो आपको आपके लिए वीडियो हेलफुल रहा होगा हम आगे भी आपके लिए ऐसी ही वीडियो लाते रहेंगे थैंक यू